हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Classroom Centre में। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे binomial theorem के बारे में। तो सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं कि बाइनोमियल होता क्या है। बाइनोमियल, बाइनोमियल में दो टर्म होते हैं। कोई भी क्वेश्चन जिसमें दो टर्म हो उसे को हम क्या बोलेंगे, बाइनोमियल बोलेंगे। जैसे x प्लस वाई हो, x प्लस वाई में कितने टर्म है, दो टर्म है। x plus y power seven हो, इसमें भी कितने टर्म है, दो टर्म है, तो इसे भी क्या बोलेंगे हम लोग, बाइनोमियल बोलेंगे। ओके, आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं binomial theorem for positive integral indices, यानी कि binomial theorem, अ, का एक्सपेंशन हम लोग कैसे करते हैं। ठीक है, तो देखते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले तो देखते हैं x plus y power zero, ये भी एक क्या है, बाइनोमियल है, तो इसकी वैल्यू क्या है, वन है। x plus y power one, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, x plus y, x plus y का होल स्क्वायर यानी x square plus two x y plus y square, ये प्रीवियस क्लास में हम लोग देख चुके हैं। एक्स प्लस वाई का whole cube, x cube plus three x square y plus three x y square plus y cube, ये भी हम लोग प्रीवियस क्लास में देख चुके हैं। तो इसमें हम लोगों ने नोटिस क्या किया कि जब हमारा पावर, पावर हमारा जीरो है तो जो इसका एक्सपेंशन है उसमें कितने टर्म है, वन। जब पावर वन है तो एक्सपेंशन हमारा कितना है, एक्सपेंशन में दो टर्म है। जब पावर दो है तो एक्सपेंशन में कितने टर्म है, थ्री टर्म है। जब पावर थ्री है तो एक्सपेंशन में कितने टर्म है, फोर टर्म है। तो ये देखिए कि जब यानी कि जितना भी पावर हो रहा है तो एक्सपेंशन में कितने टर्म हो रहे हैं, यानी कि नंबर ऑफ टर्म कितने हो रहे हैं, पावर प्लस वन हो रहे हैं। एक चीज़ हमने ये नोटिस किया। दूसरी चीज़ ये नोटिस कर रहे हैं कि x का पावर घट रहा है तो y का पावर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जैसे x प्लस वाई के होल स्क्वायर में देखें तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर है, फिर, फिर टू एक्स वाई है, फिर x पावर जीरो हो जा रहा है, फिर क्या है हमारा x y power zero, फिर y power one, y power two है। तो इस तरीके से देख रहे हैं हम लोग कि एक का पावर घट रहा है तो दूसरे का पावर बढ़ रहा है। फिर हम लोग यही चीज़ सेम चीज़ देखते हैं x प्लस वाई के होल क्यूब में। तो हमने क्या-क्या चीज़ें नोटिस किया है इसमें। तो सबसे पहली चीज़ क्या नोटिस किया हमने, पहला चीज़ हमने ऑब्जर्व किया कि नंबर ऑफ एक्सपेंडेड टर्म ये क्या होता है, पावर प्लस वन होता है। फिर इन एक्सपेंशन, एक्सपेंशन में क्या हो रहा है कि x का पावर अगर डिक्रीज कर रहा है तो y का पावर इंक्रीज कर रहा है, या y का पावर डिक्रीज करेगा तो x का पावर क्या करेगा वहाँ पे, इंक्रीज करेगा। ओके, अब देखते हैं हम लोग कोफिशिएंट ऑफ ईच टर्म, यानी कोफिशिएंट को हम लोग किस फॉर्म में लिखते हैं, तो उसको कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखते हैं एन सी आर के फॉर्म में। यानी कि पहला टर्म हमारा क्या होता है, एन सी जीरो। अगर, अगर x plus y power n हो तो इसमें पहला टर्म क्या होगा, एन सी जीरो। दूसरा टर्म क्या होगा, एन सी वन। तीसरा टर्म क्या होगा, एन सी टू होगा। ओके, तो इस तरीके से हम लोग एक देखते हैं एक जनरल फार्मूला कि x plus y power n है, तो इसका एक्सपेंशन हम लोग किस तरीके से करेंगे। तो देखिए पहला टर्म, तो उसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, एन सी जीरो, फिर क्या लिखेंगे x power n y power zero. अब देखिए अब दूसरा टर्म हमारा क्या, दूसरा कोफिशिएंट कितना हो गया, एन सी वन हो गया। अब देखिए x का जो पावर है वो घटेगा, तो x का पावर पहले n था, तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, x power n minus one हो जाएगा, और y के पावर में क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट हो रहा है, यानी कि y का पावर बढ़ रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, y power n लिखेंगे। अब देखते हैं हम लोग तीसरा टर्म, तो तीसरे टर्म का कोफिशिएंट क्या होगा, एन सी टू, और तीसरा टर्म का जो पावर होगा x का पावर घटेगा, तो यहाँ पे x power कितना हो गया, एन माइनस टू हो गया, और y का पावर बढ़ेगा तो यहाँ पे प्लस वन यानी कि वाई स्क्वायर हो गया। इसी तरीके से एनवा टर्म देखेंगे तो n C n minus one होगा, एक्स पावर वन होगा और y power n minus one होगा। इसी तरीके से एन प्लस वनवा टर्म कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा n C n x power zero y power n. ठीक है, अगर इसे हमें प्रूफ भी करना हो तो कैसे प्रूफ करेंगे, इसे प्रूफ करेंगे प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन के थ्रू। ओके, अब आगे चलते हैं हम लोग, हम लोग देखते हैं नोट्स को। नोट्स हमारा क्या है, x plus y power n equal to होता है सिग्मा। इसे हम क्या बोलते हैं, इसका ये जो सिंबल है इसे बोलते हैं सिग्मा, ये बोलते हैं सिग्मा। ओके, ये है सिग्मा, और ये सिग्मा का मीन क्या होता है, ये होता है सम। सिग्मा का मीन क्या होता है, सम। ठीक है, यानी कि sigma n C k x power n minus k y power k, जहाँ पे k equal to n to k equal to zero है, k equal to n to k equal to zero है। ओके, तो अगर इसको हम लोग अलग अलग तोड़ के लिखेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा आएगा, n C zero x power n y power zero, इस तरीके से आएगा। ठीक है, तो जैसे हमने x plus y power n देखा था उसी तरीके से हम लोग निकालेंगे x minus y power n को। तो इसका जब एक्सपेंशन करेंगे तो सबसे पहले तो इसे x plus y power n के फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। तो जब इसे x plus y power n के फॉर्म में चेंज करेंगे तो इसे इस तरीके से लिखेंगे x plus minus y bracket close करेंगे, फिर लिखेंगे पावर एन। अब जहाँ जहाँ y है वहाँ वहाँ माइनस वाई लिखेंगे और जो इसकी वैल्यू आएगी उसका साइन आगे हम लोग लगा देंगे। ओके, तो वो एक्सपेंशन हमारा हो जाएगा x minus y power n का। तो इसका एक्सपेंशन ये है हमारा n C zero x power n minus y power zero हो जाएगा, फिर plus n C one x power n minus one minus y power n. अगर माइनस वाई पावर वन इसे अगर तोड़ते हैं तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वाई, यानी कि यहाँ पे माइनस लगा देंगे। अब फिर क्या है, माइनस वाई का स्क्वायर, यानी कि माइनस वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर हो जाएगा, यानी यहाँ पे प्लस ही रहेगा। ठीक है, फिर यहाँ पे माइनस, फिर माइनस के बाद प्लस, फिर प्लस के बाद माइनस, फिर माइनस, माइनस के बाद प्लस, इस तरीके से हम लोग करते जाएंगे। और लास्ट में हमारा जो आएगा n C n x power zero y power n आएगा। ओके, आगे चलते हैं हम लोग। ये एक्सपेंशन आप लोगों को किसी भी हालत में याद रखना है। ओके, अब देखते हैं हम लोग, जैसे अगर हमको x plus y power n पता हो गया है तो one plus x power n क्या हो जाएगा, तो one plus x power n यानी कि जहाँ जहाँ y है वहाँ वहाँ क्या लिख देंगे हम लोग, अब वन लिख देंगे। तो हमारा जो आएगा एक्सपेंशन वो कितना हो जाएगा, n C zero plus n C one x plus n C two x square plus n C three x cube plus n C n minus one x power n minus one plus n C n x power one, यानी कि ये हमारा एक्सपेंशन आ जाएगा। क्या किए हमने, सिंपली y के प्लेस पे वन रखा है। अगर हम x की वैल्यू यहाँ पे वन ले लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा हमारा वन प्लस वन यानी टू पावर एन हो जाएगा। और टू पावर एन की वैल्यू कितनी होती है, n C zero plus n C one plus n C two plus n C three plus dot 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 n C n होती है। ओके, ये हमको याद रखना है बिल्कुल, क्योंकि इसमें ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हमसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप बहुत सारे क्वेश्चन इस पे बनते हैं और वो आपसे पूछे जा सकते हैं। अब आता है हमारा, अगर x की वैल्यू हम क्या रख दें, माइनस वन रख दें। X की वैल्यू अगर माइनस वन रखते हैं तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो जीरो की वैल्यू जो कितनी हो जाएगी, यहाँ पे देखते हैं n C zero minus n C one plus n C two minus n C three plus n C four, ठीक है, plus dot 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 n C n minus one power n, यानी कि ये हमारा जीरो की वैल्यू है। तो इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। जो इस पे देखिए ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। ओके, आगे चलते हैं हम लोग। अब देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या दे रखा है, क्वेश्चन हमारा दे रखा है using binomial theorem prove that six power n minus five n always leave remainder one when divided by twenty five. तो अब देखिए इसे कैसे सॉल्व करेंगे। पहला हमारा क्या है, सिक्स पावर एन है, क्या है, सिक्स पावर एन। अब सिक्स पावर एन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं five plus one power n लिख सकते हैं। अब इसे हम लोग एक्सपेंड कर सकते हैं, तो जब इसे एक्सपेंड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा, n C zero five power zero की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन, तो n C zero five power zero, okay, five power zero plus लिखेंगे n C one five power one, फिर लिखेंगे plus n C two five power two, फिर प्लस डॉट डॉट डॉट, ये क्या तक जाएगा, एन तक जाएगा, n C n five power n तक जाएगा। अब इसे सॉल्व करते हैं आगे, तो एन सी जीरो की वैल्यू वन और फाइव पावर जीरो की वैल्यू एन, यानी कि इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी वन। और फिर प्लस है एन सी वन की वैल्यू कितना होती है, एन होती है, और फाइव पावर एन की वैल्यू इंटू फाइव हो गया। फिर plus N C two, N C two की वैल्यू कितना हो जाएगी, n into n minus one into five square, ये हो जाएगा एन सी टू फाइव का स्क्वायर, ठीक है। अब plus dot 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 n C n five power n, ये चीज़ लिखेंगे हम लोग।
ओके, ये चीज़ लिखेंगे N C N five power N. अब देखते हैं हम लोग कि ये क्या वैल्यू हो रही है। अब देखिए जब सिक्स पावर एन की वैल्यू को तोड़े हम लो-, तोड़ा हम लोगों ने तो हमारा ये वैल्यू आ गया, क्या आया, ये आया one plus five N plus N C two five square plus dot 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 N C N five power N, यानी कि ये वाली वैल्यू आ गई। अब देखते हैं हम लोग, अब इसमें क्या है, माइनस फाइव एन है, तो अगर हम माइनस फाइव एन करते हैं, यहाँ पे माइनस फाइव एन है तो फाइव एन से फाइव एन कट गया। अब देखिए ये क्या है, five square plus five cube plus five power four, इस तरीके से है हमारा। तो अब फाइव स्क्वायर है तो फाइव स्क्वायर कितना होता है हमारा, ये यहाँ पे वन बचा है तो वन को तो वन ही लिखेंगे, फिर प्लस लिखेंगे। फाइव स्क्वायर होता है हमारा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को बाहर ले लिया, फिर हमारा क्या बचा, एन सी टू बचा, फिर आगे हमारा डॉट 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 जो भी बचा उसे लिख देंगे। तो अब ये क्या होगा, ये जो वैल्यू होगी ये पूरी की पूरी वैल्यू किससे डिवाइड है, ट्वेंटी फाइव से डिवाइड है। क्यों, क्योंकि ये ट्वेंटी फाइव के मल्टीप्लिकेशन में है, तो ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या होगी, ट्वेंटी फाइव से डिवाइड होगी। तो हमारा जो रिमाइंडर है वो क्या बचेगा, वन बचेगा। तो यहाँ पे रिमाइंडर वन बचा। तो इस तरीके से हम इसे प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, find x, x plus one power six plus x minus one power six, hence or otherwise evaluate under root two plus one power six plus under root two minus one power six. तो सबसे पहले तो हम लोग इसे सॉल्व करते हैं, x plus one power six plus x minus one power six को। तो देखिए इसमें जो भी हमारे टर्म को देखते हैं कि जो भी हमारे, अ, सब, अ, इवन टर्म है वो तो पॉजिटिव आएंगे इसमें, और जो हमारे ऑड टर्म है वो निगेटिव आएंगे, यानी कि ऑड टर्म तो हमारे कट जाएंगे, क्या बचेंगे, इवन टर्म सिर्फ बचेंगे। इसे अगर सॉल्व करें तो x प्लस वन को पावर सिक्स को क्या लिख सकते हैं, six C zero x power zero plus six C one, six C one x power one plus लिख सकते हैं six C two x power two, ठीक है। अब ऐसे ऐसे करेंगे हम लोग, और माइनस वाला plus dot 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 six C six x power six लिखेंगे। ओके, अब प्लस करेंगे और माइनस वाले को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो पहला क्या हो जाएगा हमारा, six C zero x power zero और माइनस वन पावर जीरो। फिर दूसरा क्या हो जाएगा, six C one एक्स पावर वन, ठीक है, एक्स पावर वन होगा और one power six minus one यानी कितना हो जाएगा फाइव, यानी कि ये भी माइनस होगा तो यहाँ पे माइनस लगाएंगे। फिर हमारा लिखेंगे plus six C two x square, ठीक है, तो माइनस वन पावर फोर हो जाएगा, तो माइनस वन पावर फोर की वैल्यू प्लस में आएगी तो यहाँ प्लस। अब देखिए माइनस यानी कि जो, जो भी हमारे इवन टर्म है, ठीक है ना, इवन टर्म हमारे कट जाएंगे, यानी कि जो दूसरा टर्म है वो कटेगा, फिर तीस, तीसरा रहेगा, चौथा टर्म कट जाएगा, पांचवा रहेगा, छठा टर्म कट जाएगा, ठीक है, फिर सातवां रहेगा। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, अगर इसे इक्वल करें तो ये इक्वल टू हो जाएगा two into six C zero x power zero plus two into six C two x का स्क्वायर, ठीक है, प्लस डॉट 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 कितना हो जाएगा two into six C six x power six, यानी कि ये हमारी वैल्यू आएगी। और इसमें हमें कुछ नहीं करना है, अब x के प्लेस पे अंडर रूट टू रखना है और इसे इवैल्यूएट कर देना है। ओके, अब देखिए हम लोग जब परमुटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ रहे थे तो।